जय हिंद, राम राम सबको, क्या हाल है सबके? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया तो नहीं होंगे यार, कोई अच्छा नहीं होगा। 140 करोड़ लोगों का आज दिल टूटा है और बहुत गंदा लेवल का जो दिल टूटना बोलते हैं ना, तेरह साल का इंतज़ार 2011 में वर्ल्ड कप जीते थे, आज इंडिया में आया 2023 में ये वाला वर्ल्ड कप, पूरा टूर्नामेंट हमने वन साइडेड मारा सबको और भाई फाइनल में जाके आज this is not what we expected, this is not what we dream. कुछ मेरे को वर्ड्स नहीं आ रहे। मैच अभी चल रहा है, लगभग ख़त्म ही हो गया है। ट्रेविस हेड ने हंड्रेड मार दी, 240 रन पे आप ऑल आउट हो गए, जहां आप 300, 390, 400 रन मार रहे थे। आज एक बैड डे ऑफ ऑफिस और आज आप, मेरे पास वर्ड नहीं है यार आज कुछ डिस्क्राइब करने के लिए इस मैच को, क्या हुआ क्या नहीं हुआ आप सबके सामने, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। मतलब एक very bad toss to lose match. लगभग थोड़ा सा शिफ्ट वहीं हो गया था जहाँ पे टॉस पैट कमिंस ने जीत के वहाँ पहले बॉलिंग करने का फैसला किया, क्योंकि स्लोअर साइड में पिच थी और दिन के टाइम पे और स्लो हो रही थी पिच। और भाई स्लो रोहित शर्मा का स्टार्ट बढ़िया था, बट एक ओवर में दस रन आ गए थे, फिर उसके बाद वो शॉट खेलना जायज़ खेलना बनता था नहीं बनता था, डिबेटेबल है, पूरा डिबेटेबल है। बट यार उस बंदे ने इतनी स्टार्ट दिलाई हमको, पूरे मैचेस के अंदर स्टार्ट दिलाई थी, आज भी उसने बढ़िया स्टार्ट दे दी थी। गिल से आज उम्मीद थी, गिल भी जल्दी आउट, अय्यर भी जल्दी चला गया, विराट और राहुल के बीच में पार्टनरशिप हुई, but played on Virat Kohli, bad luck, fifty मारी उन्होंने भी। बट यार मतलब मेरे पास कुछ शब्द नहीं बच रहे अभी, क्या बोलूँ मैं आज का मैच को डिस्क्राइब करने के लिए ना, कुछ वर्ड्स ही नहीं है यार। भाई Australia टीम की फील्डिंग देखिए आपने, फर्स्ट ओवर से ही उनकी फील्डिंग कम से कम उन्होंने 20 से 30 रन फील्डिंग में बचाए हैं, जो आपके 260 270 हो सकते थे ना, वह उन्होंने फील्डिंग के अंदर बचा लिए यार। फील्डिंग एक नंबर की, कि मैं कल भी बोल रहा था, पिछली वीडियो में मैंने ये बोला था कि यार ये साले रोबोट के बच्चे हैं Australia वाले, ये फाइनल में आके इनको अलग लेवल का भूत चढ़ जाता है, इनको पता नहीं क्या हो जाता है, ये एक डिफरेंट साइड नज़र आती है। ये लीग स्टेज ग्रुप स्टेज में कैसा भी खेलें, ये फाइनल के अंदर ये साले राक्षस बन जाते हैं, ये बैटरीज लगा के खेलते हैं अपने अंदर। आज देख लो उन्होंने सेम वैसे ही किया, फील्ड के अंदर एफर्ट, बॉलिंग के अंदर क्या बेहतरीन स्लोअर वन का इस्तेमाल किया है हर बॉलर ने भाई। लाइन लेंथ, पैट कमिंस की लाइन लेंथ और हेजलवुड की लाइन लेंथ, स्टार्क की भाई रिवर्स स्विंग हो रही है बॉल, ऐसे ऐसे रिवर्स स्विंग हो रही है यार। मतलब वन साइड सोचा था मैच होगा, दस ओवर में अस्सी रन थे, सोचा था यार दो सौ अस्सी तक पहुंच जाएंगे, बट हर पार्टनरशिप बनते ही है विकेट गिर रही थी, जितनी पार्टनरशिप बन रही विकेट गिर रही थी। सबसे उम्मीद थी कोई आज मतलब स्टेप अप नहीं हुआ। बॉलिंग के अंदर भी कोई खास नहीं, स्टार्टिंग में चालीस पे तीन आउट कर दिए थे, उम्मीद बनी थी कि भाई बॉलिंग संभाल लेगी, बट यार फिर वही है ना, ड्यू आ गई, ड्यू आ गई तो पिच के अंदर फिर जो वो, जो सूखापन रहता है वो ख़त्म हो जाता है, बैटिंग साइड में ज़्यादा चली जाती है, वो बॉल गीला होता है, फिर टर्न भी नहीं मिलती है बॉलर्स को, स्पिनर्स को, और फिर बैट पे बॉल बढ़िया आ रहा है। तो ट्रेविस हेड ने सौ मार दी फिफ्टी के करीब, लबुशेन भी था जहाँ मैंने मैच देखा, बट अभी तो कोई उम्मीद ही नहीं है क्योंकि यार तीस एक रन चाहिए थे उनको उस टाइम पे, बट अब तो बना भी लिए होंगे उन लोगों ने। और वर्ल्ड कप इस बार फिर से हमारे हाथ से चला गया। Australia साली छठी दफ़ा लेके गई है वर्ल्ड कप यार। मतलब 140 करोड़ लोगों के जो दिल टूटे हैं ना, बहुत गलत लेवल के दिल टूटे हैं यार, क्योंकि पूरा टूर्नामेंट आप उठा के देख लो ना, मतलब पूरा टूर्नामेंट आपने बढ़िया खेला, सेमीफाइनल भी बढ़िया खेला, फाइनल के अंदर one bad day in office and everything just disappear and just flush in a second, सब कुछ यार ओझल हो गया एक सेकंड के अंदर। एक खराब मैच आपकी पूरी मेहनत पे पानी फेर देती है। सो क्रिकेट बहुत क्रूअल गेम है यार। न्यूजीलैंड की एग्जांपल ले लो, साउथ अफ्रीका का एग्जांपल ले लो, इंडिया का खुद का एग्जांपल ले लो, सेमीज़ और फाइनल्स के अंदर चोक करने की आदत पता नहीं कब ख़त्म होएगी हमारे। सोचा था सेमीफाइनल से निकल गए, फाइनल में अच्छा करेंगे, बट क्या बोलूँ यार, मतलब मैं रो, रोने का मन कर रहा है, मैं रो नहीं पा रहा हूँ। मैं अभी जस्ट क्या बोलूँ, मैं बोल नहीं, मैं कोई शब्द ही नहीं बच रहे, मैं क्या बोलूँ, क्या परफॉर्मेंस, मतलब यार मैं उनको भी ब्लेम नहीं करूँगा अपने प्लेयर्स को यार, उन्होंने मतलब ठीक है पूरे हर दस के दस मैच में अच्छा खेला, एक मैच में हक दिया, वो एक मैच फाइनल था, क्या कर सकते हैं यार। एक सौ, एक लाख तीस, एक लाख तीस हज़ार लोग आपको मैदान में देखने आए थे, सबकी एक्सपेक्टेशन थी, घर में टीवियाँ चल रहे हैं, सबके घर में टीवियाँ चल रहे हैं, सब लगे हुए हैं कि यार ऊपर वाले से दुआ करते हैं, प्रार्थना करते हैं, भगवान जितवा दे आज एक मैच जितवा दे, बस जितवा दे। बट यार फिर वही है ना, कुछ नहीं कर सकते आप भी उसका, आपके हाथ में ही नहीं है ना यार। हम तो बस बैठ के प्रे कर सकते हैं यार, वो प्लेयर्स खेल रहे हैं, उनके ऊपर भी कितना प्रेशर होगा ना यार। मैच हारने के बाद उनको कितनी गालियाँ पड़ेंगी यार। देखो गालियाँ देने का कोई मतलब नहीं बनता है उन लोगों को, उन लोगों ने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, पूरे टूर्नामेंट दिया है यार। एक मैच तो देखो सबका ड्यू रहता है, अब अपना साला वो ड्यू हर बार सेमीफाइनल और फाइनल के पास ही आता है, तो हम क्या करें यार उसमें, कुछ नहीं कर सकते यार। अब कोई बोलेगा यार धोनी होता, माही भाई होते तो कर लेते यार, माही भाई होते तो कर लेते, बात अलग अब नहीं है ना। माही भाई कहाँ से लेके आऊँ भाई माही भाई को, कुछ नहीं कर सकते। अब रोहित शर्मा की कैप्टनसी इतनी बढ़िया थी आज की, उसमें कैप्टनसी देखो स्लिप चाहिए थी, वहाँ स्लिप नहीं थी। के एल राहुल से ग्लव्स से कितने एक्स्ट्राज गए, बीस इक्कीस एक्स्ट्रा गए हैं, सत्रह एक्स्ट्राज तो मैंने पहले बीस ओवर के अंदर सत्रह एक्स्ट्राज जा चुके थे यार। सत्रह एक्स्ट्रा जबकि आपके पास दो सौ चालीस रन ही हैं, सो आप सत्रह तो वैसे ही माइनस कर दो। वाइड के चौके जा रहे हैं, बाई के चौके जा रहे हैं, बाई के तीन रन जा रहे हैं, वाइड के तीन रन जा रहे हैं। हाँ, just a bad day in office.
Just a bad day in office. अब यार देखो, इससे हमें आगे बढ़ने की मतलब जाना ही पड़ेगा यार। आप पीछे रह के उसको बस कोस ही सकते हो कि यार ये नहीं होना चाहिए था, बट आपको मूव फॉरवर्ड करना पड़ेगा। अब आपके पास नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट बिग थिंग क्या आ रही है आपको, उसके ऊपर नज़र रखनी चाहिए। जून जुलाई के अंदर हमारे पास टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आ रहा है, उसके ऊपर हमारी निगाहें होनी चाहिए। उसके हिसाब से हमको टीम बनानी चाहिए। एक ऐसी ही स्ट्रॉन्ग टीम हमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी लेके जानी पड़ेगी, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ और यूएसए में हो रहा है ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। तो यार देखो, ये वर्ल्ड कप तो अब ख़त्म ही हो गया, नियरली ख़त्म ही है, थोड़े बहुत रन बचे हैं, वो बना लेंगे, वो ख़त्म हो गया है। बट हार गए, दिल टूट गया, जर्सी मैं यार मेरी आई कांटेक्ट करने का मन नहीं कर रहा है यार, सोच लो आप लोगों से मैं आई कांटेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, मतलब इतना दिल टूटा है ना मेरा। मेरे घर वाले बोल रहे तो टीवी नहीं देख रहा, मैं बोला यार क्या देखूँ मैं टीवी में, हारते हुए नहीं देख सकता यार हमारे लड़कों को, वो आंसू नहीं देख सकता मैं यार, पहले देख चुका हूँ वो। अभी मैं भी यार बहुत इमोशनल हो जाऊँगा अब ज़्यादा मैंने स्पीच देना तो फिर यार वी इंडियंस यार हम हैं साले ऐसे ही हैं भाई, हम बहुत इमोशनल बंदे हैं, हर चीज़ को अपने दिल से चाहते हैं कि भाई हो जाए हो जाए, जीत जाए जीत जाए, बट हर थिंग हमारे फेवर में नहीं जाती यार। सेमीफाइनल 2019 का, इस बार फाइनल, देखो अब क्या होता है आगे। वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी आने वाला है, टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप है जून जुलाई में 2024 की में, उसके ऊपर नज़र रखनी पड़ेगी, उसके हिसाब से टीम बनानी पड़ेगी। ये मैच तो नियरली ओवर ही हो गया, वर्ल्ड कप ख़त्म हो चुका है, हार गए हैं वर्ल्ड कप। Australia छठी बार ये वर्ल्ड कप जीत गए। साले रोबोट के बच्चे पता नहीं क्या खा के आते हैं फाइनल्स के अंदर, ये अलग ही ब्रीड बन जाती है भाई, बॉडी ऑन the line मारते हैं, हर चीज़ करते हैं। खैर यार बोलने के लिए कुछ बचा नहीं है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। और भाई उम्मीद मत हारना, निराश होगे, दिल टूटे हैं समझ सकता हूँ, बट यार कोई हम अपनी टीम को गाली गलौज मत करना भाई। देखो बहुत बुरा लग जाएगा अगर आप लोग टीम को गाली गलौज करोगे ना, अपने टीम वालों को गालियाँ दोगे कि यार तुमने इतना अच्छा खेला फाइनल में आ गया। नहीं यार वो उनके हाथ में नहीं है, एक बैट है यार, हो गया अब हो गया, क्या कर सकते हैं उसके अंदर, कुछ नहीं कर सकते। इमोशन हमने इन्वेस्ट किए थे यार, इमोशन की तो हमारी फिर भी हमेशा ही लगती है साला। हाँ हम जहाँ जहाँ इमोशन इन्वेस्ट करते हैं ना वहाँ वहाँ उल्टे एल लगते ही हैं अपने। खैर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कल आएगी नहीं आएगी वीडियो देखते हैं, क्योंकि अभी Australia के साथ टी ट्वेंटी सीरीज़ भी आने वाली है, तेईस तारीख से मैचेस शुरू हैं, उसके भी कवरेज चालू रहेगी, वीडियोस आती रहेगी। बहुत बढ़िया एक सफ़र आज वर्ल्ड कप का ख़त्म हुआ, मैंने अपनी जर्नी वर्ल्ड कप से स्टार्ट की है यार। सो आप लोगों ने बहुत सपोर्ट दिखाया वर्ल्ड कप के अंदर, और उम्मीद करता हूँ आगे भी आप ऐसे ही सपोर्ट दिखाते रहोगे मेरे को। और मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, राम राम, अपना ख्याल रखें।